Mi 11X and Poco F3 के लिए Pixel OS का Unofficial Android 15 बिल्ड आया हुआ है, इसी का मैं यहाँ पे रिव्यू करूंगा। और हाँ, कुछ यूज़र जो है हाइपर ओएस 2.0 का रिव्यू करने के लिए बोल रहे थे, तभी चेक किया था उसमें कुछ ज़्यादा अभी जो है प्रॉब्लम्स थोड़े देखने को मिले थे, इसलिए जो है मैं सोच रहा हूँ कि अभी जो है वेट करते हैं, कुछ अपडेट एक दो और साथ आ जाएँ तो कुछ थोड़ा सही होगा, तो रिव्यू जल्द उसका भी मैं कर दूंगा। फिलहाल अभी जो है हम यहाँ पे कस्टम रोम्स पे जो है फोकस कर रहे हैं, हाइपर ओएस का भी रिव्यू मैं करूँगा, बस थोड़ा सा मैं वेट कर रहा हूँ, सही थोड़े बिल्ड और हो जाएँ फिर रिव्यू आपको देखने को उसका भी कंटिन्यू मिलेगा। फिलहाल इसमें देखते हैं क्या कुछ रहेगा कैसा, बाकी इंस्टॉलेशन जो पहले का था वही सेम ही रहने वाला है। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। Pixel OS का जैसे कि ये Unofficial Android 15 बिल्ड है एंड ईस्टर एग आपको एंड्रॉयड 14 जैसा ही मिलेगा। सिक्योरिटी पैच नवंबर 2024 का, कर्नल यहाँ पे ट्विलाइट वर्जन 8 जो है कर्नल इसके अंदर मिलेगा। क्यूएस पैनल एनिमेशन बिल्कुल स्मूथ रहने वाला है, 60 हर्ट्ज़ पे भी यानी 120 हर्ट्ज़ पे भी आपको बिल्कुल मक्खन स्मूथ मिलेगा। अब टाइल्स यहाँ पे काफ़ी मिलेंगे, टाइल्स को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं है। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की जो सेटिंग्स है वो आपको बिल्कुल नॉर्मल मिलेगी, single app entire screen record करने का मिल जाएगा। बाकी हाँ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग से थोड़ा यहाँ पे लैग है, थोड़ा भी नहीं लाइट लैग कह सकते, काफ़ी कम है, ना के बराबर बिल्कुल, यानी कि दिक्कत नहीं होने वाला। आप देख सकते हो एनिमेशन यहाँ पे ऐप ओपनिंग का स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ बिल्कुल अच्छा है, सिर्फ लाइट लैग ही है, उससे प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और वॉल्यूम पैनल तो हालांकि यहाँ पे जो है अभी एंड्रॉयड 15 में थोड़ा हाइट बढ़ गई वॉल्यूम पैनल की। एक चीज़ और यहाँ पे जो है आपको दिखा दूँ, पावर मेन्यू एडवांस रिस्टार्ट मिलेगा पावर मेन्यू में। और वॉल्यूम पैनल जैसे कि बताया हाइट थोड़ी बढ़ गई एंड्रॉयड 15 में। और यहाँ पे जो वॉल्यूम पैनल इस तरीके का मिलता है, एक्सपेंड तो नहीं है लेकिन ये जो है अलग थोड़ा हुआ है चेंज। एंड यहाँ पे ऐप ओपनिंग ये भी जो है आपको स्मूथ ही मिलता है, इसको लेके दिक्कत नहीं है। और स्क्रीनशॉट रिसेंट पे मिल जाता है, सेलेक्ट भी है जो कि काम कर रहा है। और हाँ, Circle To Search के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो बिल्कुल काम कर रहा है Circle To Search, इसको लेके बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। देख सकते हो Circle To Search आप इजीली यहाँ पे यूज़ कर पाओगे, बिल्कुल इसके अंदर काम कर रहा है, इसको लेकर के कोई भी दिक्कत नहीं है। किसी पे भी आप टैप करो या Circle To Search direct hold करके पिल पे आप यूज़ कर पाओगे। Circle To Search यानी कि वर्किंग है, कोई दिक्कत उस पर नहीं होने वाली है। अब यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन में भी जैसे कि एक न्यू फीचर मिल जाता है सेव ऐप पेयर का, तो यहाँ पे जैसे कि स्प्लिट स्क्रीन हम यूज़ कर रहे हैं, अब यहाँ पे जो है इसके आइकन पे टैप करेंगे तो यहाँ पे जो है सेव ऐप पेयर मिल जाता है, जिसका शॉर्टकट डायरेक्ट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे इस पर सिंपली टैप करके डायरेक्ट स्प्लिट स्क्रीन पे यूज़ कर पाओगे ये। तो ये आपको न्यू मिल जाता है एंड्रॉयड 15 के साथ में, तो यहाँ पे मिलेगा। और कैमरा इसके अंदर अपर्चर का प्री इंस्टॉल आता है, जिसमें 120 ट्वेंटी एफ पी एस तक टेन एट्टी पे वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और जी के एम यूज़ कर पाओगे। जी के एम को लेके भी कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे तो। एंड यहाँ पे डी आर एम इन्फो में वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट मिल जाता है, तो इसको लेकर के भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं रहने वाली है।
और अगर बात करें कर्नल एसयू के बारे में तो कर्नल एसयू बिल्कुल सपोर्टेड मिलने वाला है इसके अंदर में। गूगल फोटो के साथ में अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट मिल जाता है। पिक्सल का वेदर ऐप इसके अंदर प्री इंस्टॉल रहेगा। और अब जैसे कि आर्काइव एंड्रॉयड 15 के साथ मिल जाता है तो यहाँ पे आप आर्काइव अगर किसी भी एप्लीकेशन करते हो तो एप्लीकेशन रिमूव हो जाता है, लेकिन उसकी जो सेटिंग है बिल्कुल सेव रहने वाली है। और इस आइकन पे जैसे कि वापस अगर टैप करते हो, जो डाउनलोड का भी आइकन देखने को मिल रहा है इस पर, तो इस पर टैप करोगे तो वापस से ये एप्लीकेशन आपका डाउनलोड हो जाएगा और जो सेटिंग्स इस ऐप की थी वो बिल्कुल सेव रहेगी। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे आर्काइव ये काम करने वाला है और अच्छे से काम भी कर रहा है, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं है। प्ले स्टोर हालांकि नॉट सर्टिफाइड आता है, लेकिन आपको सर्टिफाइड करना है तो उसके लिए आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर वीडियो मिल जाएगी, जो कि ऑलरेडी मैं बना रखा हूँ। और इसके अंदर कर्नल एसयू भी सपोर्ट है, तो उसके थ्रू ही आप बिल्कुल फिक्स कर पाओगे। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आते हो तो यहाँ पे हालांकि जो वॉलपेपर मैं यूज़ कर रहा हूँ इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। बाकी इसके वॉलपेपर कलर या फिर अदर कलर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड वॉलपेपर सेट करोगे तो अब एंड्रॉइड 15 के अंदर में प्रीव्यू भी चेंज कर दिया गया। जैसे ही आप सेट वॉलपेपर पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो है देखने को अब मिल जाता है, जो कि एंड्रॉइड 14 से अलग है। तो अभी प्रीव्यू भी यानी कि यहाँ पे वॉलपेपर सेट करने का ये चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे थीम्ड आइकन है, कलर कॉन्ट्रास्ट ये एंड्रॉइड 14 में डेवलपर ऑप्शन में था, बट अभी यहाँ मूव कर दिया गया एंड्रॉइड 15 के अंदर वॉलपेपर एंड स्टाइल में। एंड वहीं लॉक स्क्रीन के अंदर जाते हो तो क्लॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कलर एंड साइज में कोई दिक्कत नहीं है। एंड लॉक स्क्रीन शॉर्टकट भी है। बाकी मोर लॉक स्क्रीन में आते हो तो always show time and info मिल जाएगा, जो कि ऑलवेज ऑन है, बिल्कुल काम कर रहा है। लिप टू चेक फ़ोन भी वर्किंग है और अम्बिन डिस्प्ले ये भी अच्छे से काम कर रहा है। बैक स्क्रीन फ़ोन नोटिफिकेशन ये भी आप अच्छे से यूज़ कर पाओगे। अब यहाँ पे जो लॉन्चर है, पिक्सल लॉन्चर हमें इसके अंदर में मिल जाता है। अगर बात करते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर के बारे में तो ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर भी इसके अंदर में अच्छे तरीके से काम कर रहा है। इस पर भी मुझे फ़िलहाल कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है। और यहाँ पे ओके गूगल बिल्कुल यूज़ कर पाओगे, ओके गूगल को लेकर के भी कोई इशू नहीं है। जेमिनी ए आई भी आप चाहो तो इंस्टॉल कर सकते हो, वो भी अच्छे से काम कर रहा है। एंड इसके अंदर में अगर हम बात करते हैं विजेट्स के बारे में तो एंड्रॉइड 14 में होल्ड करके ऐड करते थे विजेट्स को, बट एंड्रॉइड 15 में अब यहाँ पे टैप करोगे तो ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा। होल्ड करके तो ऐड कर ही पाओगे, लेकिन टैप करने पे अब ऑप्शन ऐड का मिलता है। और बैटरी बैकअप की बात करें, टू आवर एट्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 93% बैटरी मुझे मिली है इसके अंदर में। और बैटरी चार्जिंग को लेके अगर बात करते हैं तो 86% चार्ज करने में वन आवर 22 मिनट का टाइम लगा है। अब बैटरी ड्रेन अगर देखें तो 96% नाइट में था, मॉर्निंग में 93% मिला है, यानी कि नॉर्मल बैटरी ड्रेन यहाँ पे कोई हैवी बैटरी ड्रेन देखने को नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पे एंटूटू स्कोर जो मुझे मिला है eight lakh twenty two thousand two hundred fifty four का जो है स्कोर यहाँ पे मिला है। सीपीयू थ्रोटल में नो थ्रोटलिंग है, बट अगर जिप स्कोर की बात करें तो मैक्स पे two lakh thirty five thousand है, एवरेज स्कोर two lakh twenty nine thousand मिला है।
गीक बेंच सिक्स का जो सिंगल स्कोर है यहाँ पे वन थ्री वन जीरो है और मल्टी स्कोर थ्री फोर सिक्स सिक्स यहाँ पे मिला है। तो कुछ इस तरीके के सभी स्कोर जो है हमें मिल जाते हैं। अब चलते हैं सेटिंग में, तो अब ऊपर जो है गूगल एंड बैकअप का जो है मिल जा रहा है, पहले नीचे हुआ करता था। तो इस तरीके की सेटिंग्स में भी थोड़ा सा इधर उधर पोजीशन मूव हुआ, इधर उधर सेटिंग्स मूव हुई Android 15 में। एंड बैक जेस्चर एनिमेशन भी अब जैसे कि प्रीव्यू मिलता है, जब भी बैक करते हो तो प्रीव्यू जो है देखने को मिलेगा लास्ट वाले एप्लीकेशन का थोड़ा सा, और लास्ट सेटिंग्स का भी मिल जाएगा जिससे भी आप बैक कर रहे हो उसके हिसाब से। बाकी नेटवर्क एंड इंटरनेट में जाओगे तो सिम के अंदर आप जाते ही डायरेक्ट आपका मोबाइल नंबर शो करता है, पहले हाइड रहता था, आई एम ई आई नंबर भी अब शो करता है, और सिम के अंदर जाते ही डायरेक्ट डाटा इनेबल करने के भी अब मिल जाता है, पहले मेन सेटिंग्स के अंदर डाटा इनेबल रहता था। प्रेफर नेटवर्क से काफ़ी सारे हैं। बाकी हॉटस्पॉट इसके अंदर अच्छे से काम कर रहा है, हॉटस्पॉट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, हॉटस्पॉट का यूज़ आप इसके अंदर कर पाओगे, अच्छे तरीके से काम कर रहा है। इंस्टेंट हॉटस्पॉट भी है, हिडन नेटवर्क भी मिल जाता है, और बाहर यहाँ पे जो है नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर भी है जो कि ये भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और फिर बात करते हैं कनेक्टेड डिवाइसेस के बारे में, तो यहाँ पे कास्ट भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कास्ट को लेकर के भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। ऐप्स के अंदर में क्लोन्ड ऐप हालांकि नहीं मिलता अभी फ़िलहाल इसके अंदर में, और गेम स्पेस भी वैसे नहीं है अभी फ़िलहाल तो। एंड नेटवर्क की बात, सॉरी नोटिफिकेशन की बात करते हैं तो फ्लैश नोटिफिकेशन मिलेगा, डू नॉट डिस्टर्ब ये सब आपको मिलेगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर जाते हो तो यहाँ पर नॉर्मली जो साउंड की सेटिंग्स है वो सब मिल जाती है इसके अंदर में। मल्टीपल सिम पर रिंगटोन लगाने का भी फिलहाल नहीं मिलता। नाउ प्लेइंग है, एडिप्टिव साउंड मिल जाएगा, मीडिया की सेटिंग्स मिल जाती है, वाइब्रेशन एंड हैप्टिक में कोई इशू नहीं है, इनकॉल वाइब्रेशन भी इसी के अंदर रहेगा। एंड बाकी के जो साउंड के ऑप्शन है वो आपको एडिशनल साउंड के अंदर मिल जाते हैं। एंड क्लियर स्पीकर भी यहाँ पे दिया है। हाँ, और डिस्प्ले के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे डार्क थीम में प्योर ब्लैक का सेटिंग्स मिल जाएगा। आइकन मैनेजर है, हालांकि वोल्टी आइकन नहीं मिलता अभी फ़िलहाल। और बैक करें तो नीचे फिर नाइट लाइट है, लाइव डिस्प्ले भी है, कलर्स का ऑप्शन मिल जाता है, कलर कॉन्ट्रास्ट डिस्प्ले में भी दिया हुआ है, रोटेशन नॉर्मल रहेगा, रिफ्रेश रेट की सेटिंग्स यहाँ पे सिक्सटी, नाइन्टी या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का मिल जाता है। स्क्रीन सेवर है, बाकी टैप टू बैक है, टैप टू स्लीप है, डीसी डिमिंग है, हाई ब्राइटनेस मोड है, तो ये सब यहाँ पे रहेगा। और स्टोरेज भी जैसे कि अब जो है सिस्टम का अलग देखने को मिलता है Android 15 में, कुछ इस तरीके का नीचे Android 15 और टेम्प्रेरी सिस्टम फाइल ये जो है आपको मिलने वाला है इस तरीके से। और फिर अगर बात करें बैटरी के बारे में तो थर्मल प्रोफाइल मिल जाएगा यहाँ पे, प्रोफाइल आप किसी भी एप्लीकेशन का चेंज कर पाओगे, किस तरीके से यूज करना चाहते हो उसे। बैटरी मैनेजर है, बैटरी परसेंटेज है, चार्जिंग कंट्रोल के अंदर कस्टम शेड्यूल्स या फिर चार्जिंग जो लिमिट है वो सेट कर पाओगे आप यहाँ पे। और बैटरी विजेट ये भी यहाँ पे मिल जाता है। अब सिस्टम के अंदर लैंग्वेज मिल जाएगा जिसमें ऐप लैंग्वेज रहेगा, और यहीं पे बाहर में ही मिल जाता है रीजनल प्रेफरेंसेस जिसमें टेम्परेचर या फिर फर्स्ट डे ऑफ वीक आप चेंज यहाँ से कर पाओगे।
और जो वहीं जेस्चर की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे नेविगेशन मोड है, जिसमें जेस्चर की सेटिंग्स तो नॉर्मली मिलती है, हाइड जेस्चर बार है, बाकी थ्री बटन नेविगेशन है, तो आप जो भी यूज़ करना चाहो यहाँ पे बटन या फिर जेस्चर अच्छे से यूज़ कर पाओगे, दोनों में ही कोई प्रॉब्लम नहीं है। And press and hold power button के अंदर में ही जो है एडवांस रिस्टार्ट रहेगा। और फिर यहीं पे जो है बाहर में स्वाइप टू स्क्रीनशॉट भी है, क्विक टॉर्च है, प्लेबैक कंट्रोल है, तो ये सब रहेगा। एंड सिस्टम अपडेट्स भी यहाँ पे दिया गया है, बाकी नीचे यूज़र ये सब मिल जाएगा। एंड अब नीचे यहाँ पे आते हैं तो सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी दिया हुआ है। यहाँ पे हमें जो है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों मिल जाएगा। पैटर्न साइज भी दिया हुआ है, आ, तो मैं यहाँ पे पिन ऐड करूँगा, बाकी आगे आपको दिखाता हूँ इसका। सबसे पहले फिंगरप्रिंट, तो फिंगरप्रिंट जो है काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, एनिमेशन मिलता है और अच्छे से काम कर रहा है, रिस्पॉन्स अच्छा है। जो फेस अनलॉक है इसका भी रिस्पॉन्स अच्छा ही मिल रहा है, तो कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है। और फिंगरप्रिंट की सेटिंग में touch to unlock at any time मिल जाएगा, अगर इसे ऑफ कर दोगे तो ऑफ स्क्रीन पे फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा। एंड मेन जो स्क्रीन लॉक सेटिंग्स है इसमें इन हैंड पिन प्राइवेसी है। एंड स्क्रीन लॉक जो टाइम आउट है वो भी मिल जाता है लॉक स्क्रीन के लिए, तो इसमें आपको फाइव सेकेंड से थर्टी मिनट तक का ये मिल जाएगा। एंड स्क्रैम्बल लेआउट भी है और पावर मेन्यू एक्सेस के लिए भी दिया गया है। स्क्रैम्बल लेआउट जैसे कि आपका ये नंबर लेआउट को हर बार चेंज कर देगा, जैसे कि अभी ये चेंज हुआ पड़ा है, जितनी बार अनलॉक करने आओगे अलग अलग आपको लेआउट देखने को मिलेगा, तो ये चेंज कर देता हर बार। अब यहीं सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर में ही यहाँ पे Private Space मिल जाता है, तो Private Space को जैसे ही इनेबल करोगे उसके बाद सेटअप करना है। अब इसमें भी जो है स्क्रीन लॉक आप जो यूज़ कर रहे हो लॉक स्क्रीन पे वो यूज़ कर सकते हो, या फिर न्यू लगाना है Private Space में तो न्यू भी आप लगा सकते हो अलग। तो ये चीज़ आपको यहीं पे ऑप्शन मिल जाता है, चूज़ न्यू लॉक, या फिर आप use screen use screen lock use कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल स्क्रीन लॉक जो ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ वही लगा दे रहा हूँ एंड डन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऐप डोर के अंदर नीचे आपको Private Space मिल जाएगा, जो कि फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट दोनों से ही एक्सेस कर पाओगे। अब यहाँ पे ये कुछ एप्लीकेशन तो है, बट इंस्टॉल में जाओगे तो प्ले स्टोर पे आईडी आपको लॉगिन करनी, उसके बाद यहाँ से एप्लीकेशन और भी आप चाहो तो डाउनलोड कर पाओगे। अलग स्पेस ये क्रिएट हो गया है, इसलिए यहाँ पे आपको आईडी लॉगिन करनी पड़ेगी प्ले स्टोर में। और इसकी सेटिंग्स भी यहाँ पे मिलती है, जिसमें स्पेस लॉक के लिए सेटिंग्स मिल जाएगा और ऑटोमेटिक जो लॉक है उसके लिए भी मिल जाता है यहाँ पे कितने टाइम में होना चाहिए। हाइड करना चाहते हो Private Space को ऐप डोर से तो हाइड भी कर सकते हो। उसके बाद सर्च में जाके आपको सर्च करके इसको एक्सेस करना होगा, या फिर डायरेक्ट सिक्योरिटी में जाके। एंड डिलीट करना चाहो तो डिलीट भी कर पाओगे। तो Private Space अच्छी तरीके से काम कर रहा है, जैसे MIUI में जो है हमें सेकंड स्पेस मिला करता था, उसी तरीके से जो है ये Private Space यहाँ पे अब जो है Android 15 के साथ मिल जाता है और अच्छे से काम भी कर रहा है। एंड वहीं हम चलते हैं इसके फ़िलहाल मोर सिक्योरिटी की तरफ। तो यहाँ पे जो है अगर देखें तो थेफ्ट प्रोटेक्शन मिल रहा है, जैसे आपका वही फ़ोन छीन के भागता है तो वो डिटेक्ट करके लॉक कर देगा। एंड इंक्रिप्शन की अगर बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट ये इंक्रिप्टेड आता है रोम। एंड फिर नीचे डिजिटल वेलबींग है और एक्सेसिबिलिटी की जो सेटिंग्स है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो मैं यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर लेता हूँ और उसके अंदर चल के हाइड नोच देखते हैं कि नहीं है। तो डिस्प्ले कटआउट में जो है डेवलपर ऑप्शन के अंदर यहाँ पे ज़्यादातर रहता है, तो डिस्प्ले कटआउट के अंदर हम चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं।
और यहाँ नीचे आने के बाद ये डिस्प्ले कटआउट है, बट देखोगे तो हाइड नोच हमें नहीं मिलता इसके अंदर। अब कॉलिंग के बारे में बात करें तो कैरियर वीडियो कॉल का बग है इसके अंदर, वाईफाई कॉलिंग अच्छे से काम कर रहा है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है और जो कॉल रिकॉर्डिंग है ये भी अच्छे से काम कर रहा है। बस वही है कि गूगल डायलर के साथ अलर्ट कर देता है। बाकी ब्लूटूथ डिवाइस, मीडिया कॉलिंग दोनों पे ही ये भी जो है अच्छे से काम कर रहा है। आप बूट एनिमेशन देखोगे तो यहाँ पे जो पिक्सल 9 का जो लेटेस्ट बूट एनिमेशन है वो इसके अंदर यहाँ पे मिलने वाला, वही बूट एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो पिक्सल 9 वाला ही बूट एनिमेशन यहाँ पे रहेगा जो कि लेटेस्ट बूट एनिमेशन है। और अब गेम के अंदर गेम डैशबोर्ड का यूज़ कर पाओगे, गेम स्पेस तो नहीं है लेकिन गेम डैशबोर्ड का यूज़ कर पाओगे तो गूगल प्ले गेम इंस्टॉल कर लेना, उसके थ्रू यहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे इसको। एंड ग्राफिक में स्मूथ पे एक्सट्रीम है, एक्सट्रीम प्लस नहीं मिलता एंड वो ऐसे अल्ट्रा एच डी तक ग्राफिक अनलॉक रहेगा, लेकिन स्मूथ पे एक्सट्रीम तक खेल पाओगे। तो मैं स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेल रहा हूँ। अब गेमिंग को लेके अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, रोम का जो एनिमेशन वो सिक्सटी हर्ट्स के साथ भी काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्मूथ रोम है। वन ट्वेंटी हर्ट्स में तो वैसे काफ़ी और ज़्यादा स्मूथ रहेगा बिल्कुल ही, बट सिक्सटी हर्ट्स में भी आपको लैग देखने को नहीं मिलता है। तो एनिमेशन तो काफ़ी अच्छा है और बैटरी बैकअप के मामले में भी देखा बैटरी भी अच्छी मिलने वाली है, ख़राब नहीं है अभी फ़िलहाल। और अगर बात करें परफॉर्मेंस को लेकर के तो परफॉर्मेंस आपको थोड़ा सा यहाँ पे जो है बैलेंस्ड जो परफॉर्मेंस है उस टाइप से थोड़ा सा मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बहुत ज़्यादा तगड़ा जो परफॉर्मेंस है वो ऐसा देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ ख़राब भी नहीं है, आप आराम से क्लासिक खेल सकते हो, उसमें ऐसी कोई दिक्कत आपको देखने को, कोई हैवी लैग ये सब देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। तो परफॉर्मेंस भी फर्स्ट बिल्ड के हिसाब से अगर देखें, जैसे कि अभी जो है ये साथ फर्स्ट ही आया Android 15 का Pixel OS का Unofficial आया, ऑफिशियल आएगा तो उसका भी रिव्यू करूंगा, बट अभी ये Unofficial देखने को मिला है तो इसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ। तो मेरे हिसाब से फिलहाल मुझे अच्छा लगा परफॉर्मेंस यहाँ पे फर्स्ट बिल्ड के हिसाब से अगर मैं बात करूँ। एनिमेशन और बैटरी तो अच्छी लगी है, बट यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है वो भी फिलहाल अच्छा है, ख़राब परफॉर्मेंस के साथ देखने को नहीं मिलता है। तो यही सब कुछ है। बाकी आपको कोई क्वेश्चन अगर पूछना होगा तो पूछ लीजिएगा। और हाइपर ओ एस 2.0 का जैसे कि आपको बताया कि थोड़ा वेट कर लो, एक दो अपडेट आ जाए थोड़ा अच्छा बिल्ड हो जाएगा तो फिर जो है रिव्यू मैं उसका भी कर दूंगा। अभी जो है थोड़ी सी दिक्कत ज़्यादा देखने को मिली है तो वेट करो, जल्दी जो है उसका भी रिव्यू देखने को मिल जाएगा जब एक दो अपडेट और आएगा, कंटिन्यू आ रहे हैं वैसे फिक्स हो रहे हैं बग धीरे धीरे, तो थोड़ा बेटर होगा, तो रिव्यू उसका भी मैं कर दूंगा। फिलहाल यही था आज की इस वीडियो में। एंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.